नमस्कार साथियों, आज हम डिस्कस करेंगे स्मार्ट वॉल के बारे में। अगर आज का एजेंडा देखें तो स्मार्ट वॉल के बारे में हम समझेंगे। स्मार्ट वॉल क्या होता है। जैसे किसी दो देशों के बीच में जो सीमा रेखा होती है उसको तो बोलते हैं अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा, यानी कि international Border लाइन, आईबीएल बोल रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा। उदाहरण के रूप में जैसे ये भारत खंड है, भारत के बगल में ये वाला जो देश है ये ये पाकिस्तान है। उत्तर की तरफ देखें तो ये चीन है, और इस तरफ देखें तो म्यांमार है, यहाँ पर ये नेपाल है, और ये छोटा सा भूटान है, और ये छोटा सा बांग्लादेश है। तो इन सभी के बीच में कुछ ना कुछ सीमा रेखा होती है जिसके पता चलता है कि इस तरफ भारत है, उस तरफ कोई अन्य देश है। इसी तरीके से अगर देखें तो भारत और चीन के बीच में जो सीमा रेखा पड़ती है, एक तो इस तरफ देख सकते हैं उत्तर दिशा में यहाँ पर पड़ती है, ये इतना हिस्सा जो है वो चीन के साथ लगता है। जूम करके देखें तो यहाँ से स्टार्ट करें, ये इतना पूरा हिस्सा जो है ये ये ऐसे करके ये ये चीन के साथ लगा हुआ है। तो एक हिस्सा तो ये है जिसको हम बोल रहे हैं कि भारत के भारत का जो पश्चिमी हिस्सा है या जो उत्तरी हिस्सा है वो चीन के साथ इतना सीमा साझा करता है। इसके अलावा थोड़ी सी अगर बात करें तो यहाँ सिक्किम के पास ये जो हिस्सा है, ये हिस्सा, इतना हिस्सा भी सीमा साझा कर रहा है, क्योंकि ये भारत का हिस्सा है, उस तरफ चीन का हिस्सा है। और इसके बाद अगर हम आए तो यहाँ पर <clears throat> ये जो है वो अरुणाचल प्रदेश के पास ये हिस्सा जो है, ये अरुणाचल प्रदेश भारत का हिस्सा है और ऊपर चीन का हिस्सा है। तो ये तीसरा हिस्सा हम कह सकते हैं जो कि भारत की सीमा चीन के साथ लगती है, यानी तीन जगह से। तो ये पश्चिमी सीमा है, इसको जो सिक्किम वाला है इसको बोलते हैं मध्य सीमा, और जो तीसरा वाला है इसको बोलते हैं पूर्वी सीमा। यानी भारत का चीन के साथ तीन जगह सीमा साझा होता है, पश्चिमी सीमा, मध्य सीमा और पूर्वी सीमा। और चीन के साथ भारत की कुल अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई अगर देखें तो 3917 किलोमीटर लंबी सीमा रेखा है। 3917 किलोमीटर लंबी सीमा रेखा है भारत और चीन के मध्य। दूसरे नंबर पे यदि हम पाकिस्तान की बात करें, इसको दोनों को डिलीट करें, ये है पाकिस्तान। और ये ध्यान रखना है कि उन्नीस सौ चौवन में ये वाली जो सीमा रेखा थी चीन के साथ भारत की जो सीमा रेखा थी, इसको मैकमोहन सीमा रेखा बोलते हैं। क्या बोलते हैं भैया? मैकमोहन सीमा रेखा, M C M O H A N, McMahon सीमा रेखा बोलते हैं भारत और चीन के मध्य जो सीमा रेखा है। दूसरी यह है पाकिस्तान, यहाँ से स्टार्ट होगा सीमा रेखा, ऐसे ऐसे करके पूरा आएगा, पूरा यहाँ पे लगा रहेगा, इस चीन के पाकिस्तान के साथ सीमा रेखा है। और इस सीमा रेखा को बोलते हैं रेड क्लिफ सीमा रेखा, रेड क्लिफ। और भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा की लंबाई की बात करें तो ये 3310 किलोमीटर लंबा है, 3310 किलोमीटर लंबा है। और ये भी अशांत इलाका है, यहाँ पर देखें तो बमबारियाँ या आतंकवादी घुसपैठ वगैरह होते रहते हैं। राजस्थान से भी कुछ दिक्कत होती है। इसके अलावा अगर यहाँ पे देखें, ये वाला जो इलाका है इसको बोलते हैं सर क्रीक, इधर एक छोटा सा इलाका है इसको बोलते हैं सर क्रीक, जो कि भारत और पाकिस्तान के बीच में थोड़ा सा मतभेद वाला इलाका है। इसके बाद आए तो ये पड़ता है बांग्लादेश। बांग्लादेश के साथ भी भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा लगती है। तो यहाँ से स्टार्ट होगा ये पूरा ऐसे करके, ये देख सकते हैं ऐसे, ये सीमा रेखा लगती है भारत की बांग्लादेश के साथ। अगर पश्चिम में देखें तो वेस्ट बंगाल है, उत्तर में देखें तो मेघालय है, पूर्व में देखें तो त्रिपुरा और मिजोरम है, और थोड़ी सी सीमा जो है असम के साथ भी लगती है बांग्लादेश की। यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ी सी सीमा असम के साथ भी लग रही है। और बांग्लादेश की भारत के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा सबसे लंबी है, म्यांमार बांग्लादेश के साथ सबसे लंबी है, चार हज़ार छियानबे किलोमीटर लंबी सीमा रेखा है, चार हज़ार छियानबे किलोमीटर लंबी सीमा रेखा है। और ये भारत का किसी अंतर्राष्ट्रीय देश के साथ सबसे लंबी सीमा रेखा साझा करती है। चीन के साथ यहाँ पर भी है, बीच में भी है, किनारे भी है, लेकिन इसकी लंबाई कम है। अगर हम बात करें चीन की तो 3917 किलोमीटर लंबी है। पाकिस्तान की बात करें तो 3330 किलोमीटर लंबी है, 3310 किलोमीटर लंबी है। लेकिन बांग्लादेश की चार हज़ार छियानबे किलोमीटर लंबी सीमा रेखा है।
इसके बाद आ जाते हैं नेपाल। नेपाल यहाँ पर देख सकते हैं ये सीमा रेखा है। अगर इधर देखें तो Uttrakhand के साथ सीमा साझा करता है, उत्तर प्रदेश के साथ बहुत बड़ा सीमा साझा करता है, बिहार के साथ और पश्चिम बंगाल के साथ भी सीमा साझा होता है और सिक्किम के साथ भी सीमा साझा होता है। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच राज्यों के साथ नेपाल की सीमा साझा होती है। और नेपाल की लंबाई अगर देखें, जो बॉर्डर है ये, तो ये सत्रह सौ बावन किलोमीटर लंबा बॉर्डर है। साढ़े सत्रह सौ किलोमीटर कह लें मोटी मोटा, सत्रह सौ बावन किलोमीटर लंबा बॉर्डर है ये, सत्रह सौ बावन किलोमीटर। ऐसे ही भूटान आ जाता है। भूटान का भी भारत साथ सीमा साझा होता है। अगर पश्चिम में देखें तो सिक्किम के साथ थोड़ा सा सीमा साझा होता है, थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा, ये पॉइंट है यहाँ पर इतना। पश्चिम बंगाल के साथ सीमा साझा होता है भूटान का, आसाम के साथ सीमा साझा होता है और अरुणाचल प्रदेश के साथ, यानी कि भारत के तीन राज्यों के साथ भूटान की सीमा साझा होती है, सिक्किम, पश्चिम बंगाल, आसाम, अरुणाचल प्रदेश। तो चार राज्य हो गए ना, चार राज्यों के साथ, एक, दो, तीन, चार। और IAS के प्रीलिम्स वगैरह में इस टाइप क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि कौन से देश से कितनी सीमा साझा होती है। इसके बाद आ जाता है अपना म्यांमार। म्यांमार की सीमा साझा होती है, यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो ये पूरा यहाँ तक ये सीमा साझा है। इस तरफ है अपना म्यांमार, जो कि उन्नीस सौ अड़तालीस के पहले भारत का ही हिस्सा हुआ करता था, ब्रिटिश इंडिया का हिस्सा हुआ करता था। लेकिन भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के साथ भारत को आज़ादी मिल गई और उन्नीस सौ अड़तालीस में म्यांमार को भी आज़ादी मिल गई। म्यांमार की सीमा देखें तो अरुणाचल प्रदेश के साथ लगती है, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, यानी चार राज्यों के साथ म्यांमार की सीमा साझा होती है। और म्यांमार की लंबाई देखें तो चौदह सौ अट्ठावन किलोमीटर लंबा सीमा साझा होता है, चौदह सौ अट्ठावन किलोमीटर। ये भारत और म्यांमार के बीच की सीमा रेखा है। और ये जो पॉइंट है यहाँ पर, ये पॉइंट इधर देखेंगे तो उत्तर में चीन है, इधर देखें तो इंडिया है और इधर देखें तो म्यांमार है, और तीनों की बिंदु यहाँ पर मिल रही है। इसको बोलते हैं tri junction, T J, tri junction. और इस ट्राई जंक्शन का नाम है दीपहु दर्रा। यहाँ पर एक दर्रा है जिसका नाम है दीपहु दर्रा, दीपहु दर्रा। तो दीपाहू दर्रा जो ट्राई जंक्शन बनाता है, ये माना जाता है कि यहाँ पर भारत, चीन और म्यांमार की सीमा रेखा है। तो ये थोड़ी सी चर्चा थी सीमा रेखाओं के बारे में। अगर समुद्री सीमा रेखा देखें, क्योंकि समुद्री सीमा रेखा भी तो हो सकती है, समुद्र में सीमा रेखा, जैसे यहाँ पर देखें तो ये तो बॉर्डर लाइन है, भूमि वाला बॉर्डर है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है आराम से। इसी तरीके से यहाँ पर अगर देखें दक्षिण में, तो ये एक स्ट्रेट दिखाई दे रहा है, पाक स्ट्रेट इसको बोलते हैं ये। तो ये जो बीच वाला लाइन है, इसके इस तरफ इंडिया है और इसके इस तरफ श्रीलंका है, यानी कि जल में भी सीमा रेखा बन जाती है। मतलब ये नहीं कि बाड़ा वहाँ पे खींच देंगे, लकड़ी उकड़ी गाड़ देंगे, इस तरह नहीं, एक काल्पनिक रूप से सीमा रेखा बना लेते हैं कि ये जितना हिस्सा जो है उस तरफ जाएंगे तो श्रीलंका पड़ेगा, इस तरफ रहेंगे तो, तो हमारा भारत पड़ेगा। पाक स्ट्रेट यहाँ पर लिखा हुआ है, पाक स्ट्रेट को हिंदी में बोलते हैं पाक जल संधि। जल संधि क्या होता है, जैसे मान लो कोई ऊपर एक बहुत बड़ा भूखंड है, नीचे कोई एक बहुत बड़ा भूखंड है, ठीक है, ऊपर एक भूखंड होना चाहिए लैंड, और नीचे एक लैंड होना चाहिए। बाएं तरफ या एक तरफ सागर होना चाहिए, यानी कि पानी होना चाहिए, वाटर हम लिख लें, और दूसरी तरफ भी वाटर होना चाहिए। एक वाटर दूसरे वाटर से जाके मिले और एक लैंड को दूसरे लैंड के साथ अलग करे, तो ये जो पानी होता है, ये जो सकरी जल धारा होती है, इसी को बोलते हैं जल संधि। संधि मतलब मिलना, दो चीज़ों का मिलना होता है संधि। ऐसे ही दो पानियों का मिलना, दो बड़ी जलराशि का मिलना, एक बड़ी जलराशि ये है, एक बड़ी जलराशि ये है, इन दोनों जलराशियों का आपस में मिलना, इसको बोलते हैं जल संधि। और जहां पर दो जलराशियां आपस में मिलेंगी तो जाहिर सी बात है कि दो भूखंडों को आपस में अलग करते हुए मिलेंगी। ऐसे ही ये पाक स्ट्रेट है, एक बहुत बड़ा भूखंड हमारा भारत है और एक भूखंड श्रीलंका है, इसके बीच की जो सीमा रेखा है इसी को बोलते हैं पाक स्ट्रेट। अब कौन सी दो बड़ी जलधाराओं को जोड़ रही है, अगर हम देखें तो यहाँ पर इंडियन ओशन है, यहाँ पर क्या है, ये नीचे देख रहे हैं ना, ये इंडियन ओशन है, और इस तरफ अपना बे ऑफ बंगाल है, बंगाल की खाड़ी है। तो इंडियन ओशन बंगाल की खाड़ी से मिल रही है, हालांकि बंगाल की खाड़ी इंडियन ओशन का ही विस्तार रूप है, लेकिन क्षेत्रीय रूप से देखा जाए तो इधर बंगाल की खाड़ी है और पूरे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे उस तरह देखा जाए तो इंडियन ओशन नीचे है।
जी।
तो इंडियन ओशन का बंगाल की खाड़ी से मिलन हो रहा है और श्रीलंका का इंडिया से अलगाव हो रहा है। इस जलधारा को बोलते हैं पाक जल संधि। तो इसी को बोलते हैं इंटरनेशनल बाउंड्री।
ठीक है, तो इंटरनेशनल बाउंड्री जो होती है वो दो तरीके की हो सकती है। एक तो हो सकता है जो नेचुरल हो और दूसरा हो सकता है जो मैन मेड हो। जो प्राकृतिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा होती है वो प्राकृतिक जो चीज़ें होती हैं, जैसे कि अगर एग्जांपल में कहें जब पहाड़ है, पहाड़ कह लें, हाँ, या पर्वत, पठार, झरने या झील हो गए, नदियाँ हो गई, तो ये सब प्राकृतिक रूप से एक देश को दूसरे रूप से जब अलग कर देते हैं तो वो हो जाता है नेचुरल सीमा रेखा, natural international boundary line. Example के रूप में जैसे भारत और नेपाल के बीच में देखें थोड़ी देर के लिए, तो कुछ इलाके ऐसे हैं यहाँ पर जो कि शिवालिक वाले हैं। जैसे हिमालय को भी दो तीन खंडों में बांटा गया है, एक महान हिमालय, मध्य हिमालय और एक शिवालिक हिमालय। जो शिवालिक हिमालय है वो दक्षिणी वाला हिस्सा है, शिवालिक हिमालय। तो शिवालिक हिमालय कुछ कुछ भारत और नेपाल के बीच में सीमा रेखा बना देता है। इसके अलावा यहाँ पर एक नदी बहती है, देखें नेपाल के पास, तो यहाँ पर एक नदी बहती है ऐसे, तो इस नदी के इस तरफ Uttrakhand मान लिया जाता है, इस नदी के इस तरफ नेपाल मान लिया जाता है। तो ये नदी जो है वो प्राकृतिक रूप से सीमा रेखा बना दी है। ऐसे ही पाकिस्तान के पास देखें तो कुछ पर्वतीय इलाके हैं जहाँ सीमा रेखा बना दी जाती है। चीन के पास देखें तो यहाँ पर झील है, एक पैंगोंग झील बोलते हैं, पैंगोंग झील जो कि लद्दाख में पड़ता है। तो पैंगोंग झील का एक बहुत बड़ा हिस्सा भारत में पड़ता है और कुछ हिस्सा नेपाल में पड़ता है। तो ये भी एक निशान हो सकता है, एक कह लें मार्क हो सकता है जो बता दे कि इस तरफ भारत है, उस तरफ चाइना है। ऐसे ही अगर उत्तर पूर्व में आएंगे यहाँ पर, तो यहाँ पे अराकान योमा नाम की पहाड़ी है। जो हिमालय आता है इधर से, हिमालय ऐसे करके इधर जाके दक्षिणावर्त, दक्षिण की तरफ में मुड़ जाता है। ये जो दक्षिण की तरफ मुड़ा है इसी को बोलते हैं अराकान योमा पहाड़ी। इस पहाड़ी को बोलते हैं अराकान योमा पहाड़ी। तो अराकान योमा पहाड़ी जो है वो म्यांमार में पड़ता है। तो अराकान योमा पहाड़ी के कुछ कुछ हिस्से को हम अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा के रूप में मान सकते हैं कि अराकान योमा के इस तरफ जो है वो इंडिया है और इस तरफ जो है म्यांमार है। ऐसे ही यहाँ पे दक्षिण भारत में देख सकते हैं, नेपाल वाले में, श्रीलंका वाले में, तो कुछ जलधारा ऐसी यहाँ पर है, कुछ द्वीप हो सकते हैं छोटे छोटे, जैसे अगर इसको और जूम करके देखेंगे तो यहाँ पर कुछ ना कुछ छोटे छोटे द्वीप मिल जाएंगे, है ना। तो कहने कि इस द्वीप के उस पार हमारा है, इस द्वीप के इस पार तुम्हारा है। तो जो द्वीप है, आइलैंड है, आइलैंड भी एक तरीके से नेचुरली तो प्राकृतिक है, तो प्राकृतिक सीमा रेखा हो गई कि इस आइलैंड के इस तरफ हमारा, इस आइलैंड के उस तरफ तुम्हारा। तो ये होता है प्राकृतिक सीमा रेखा। एक होता है मैन मेड सीमा रेखा। अगर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देखें प्राकृतिक सीमा रेखा में, जैसे कैस्पियन झील है, कैस्पियन झील है, कैस्पियन लेक, तो कैस्पियन लेक के आसपास में जितने मध्य पूर्व वाले देश हैं, जैसे किर्गिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, अजरबैजान, बाकू जिसकी राजधानी एक है, उज्बेकिस्तान, तो ये सब कैस्पियन झील के चारों ओर स्थित देश हैं। तो कैस्पियन झील भी एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा बना देती है कि मान लो कि ये कैस्पियन झील है, कैस्पियन झील के इस तरफ वाला जो देश है, ये वाला जो देश है, ये ए देश है। कैस्पियन झील के इस तरफ वाला जो देश है वो बी देश है, इस तरफ वाला सी देश है। ऐसे हम बांट दिया। तो ये जो झील है ये अपने आप में जो है एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा बना दी, ठीक है। तो ये होती है अंतर्राष्ट्रीय सीमा इस टाइप से। ऐसे ही जैसे पृथ्वी को देखें, अर्थ को इस तरीके से है, ये भूमध्य रेखा है, ये कर्क रेखा है, नीचे मकर रेखा है, ऐसे ऊपर एक उत्तरी ध्रुव रेखा है, नीचे दक्षिणी ध्रुव रेखा है। तो ये रेखाएं भी जो अक्षांशीय रेखाएं हैं या जो देशांतरीय रेखाएं हैं, ये रेखाएं भी कभी-कभी प्राकृतिक सीमा को प्राकृतिक सीमा के रूप में काम करती हैं। एग्जाम्पल के रूप में अगर हम देखें, जैसे मान लो ये हम बना दिए, ये भूमध्य रेखा हो गया, यहाँ पर देखें उत्तरी कोरिया है, इधर एक मिनट की मान लें दक्षिण कोरिया है। तो उत्तरी कोरिया और दक्षिणी कोरिया के बीच में जो अक्षांशीय रेखा जाती है उसको बोलते हैं थर्टी नाइन डिग्री। तो ये थर्टी नाइन डिग्री है वो प्राकृतिक रूप से एक अक्षांशीय रेखा है। हालांकि वो अक्षांशीय रेखा काल्पनिक रेखा होती है, काल्पनिक रूप से बनाया जाता है, पृथ्वी पर ऐसी रेखाएं होती नहीं हैं, काल्पनिक रूप से रेखाएं बांट दिया जाता है। तो जो उनतालीस थर्टी नाइन डिग्री जो अक्षांशीय रेखा है वो उत्तरी कोरिया और दक्षिणी कोरिया को बांट देती है।
ऐसे ही अगर हम नॉर्थ अमेरिका महाद्वीप में जाएं, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में, तो वहाँ पर उनचास डिग्री आता है, एक forty nine degree, forty nine degree अक्षांश होता है। वो कनाडा और अमेरिका को बांट देता है कि उनचास डिग्री के उत्तर में कनाडा रहेगा, उनचास डिग्री रेखा के नीचे जो है अमेरिका है। तो इस तरीके से अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा हो जाती है। एक होता है मैन मेड सीमा रेखा। मैन मेड, मैन मेड में जैसे हम तार लगा दिए, कंटीले तार लगा दिए, या कभी-कभी बाउंड्री बना दिए, दीवार बना दिए, बाड़ा बना दिए, तो उस तरीके से एक रेखा बना दी जाती है। तो रेखा के उस तरफ ए देश हो गया, रेखा के उस तरफ बी देश हो गया। एक तीसरी कल्पना और चल पड़ी है जिसको बोलते हैं डिजिटल बाउंड्री, डिजिटल बाउंड्री, या इसी को स्मार्ट वॉल भी कहते हैं। यानी इसमें ना ही प्राकृतिक कोई विभाजन है, मतलब प्राकृतिक विभाजन है तो अच्छी बात है, और मैन मेड विभाजन नहीं है, यानी वहाँ पे बाड़े वाड़े नहीं लगाए गए हैं। प्राकृतिक विभाजन हो सकता है कि प्रकृति ने कुछ पहाड़ी वहाड़ी के हिसाब से बांट दिया हो, प्रकृति क्षेत्र को नहीं बांटती है, इंसान जो है क्षेत्र को बांट लेता है। वो जो प्राकृतिक स्थल है वो तो एक मार्क बन जाता है, लैंड मार्क बन जाता है बस। जो स्मार्ट वॉल है, स्मार्ट वॉल में क्या होता है, कुछ डिजिटल उपकरणों का प्रयोग करके अंतर्राष्ट्रीय सीमा का निर्धारण इस तरीके से कर दिया जाता है। उसमें बहुत सारी सुरक्षा रहती है। जैसे मान लो एक स्मार्ट वॉल बना दिया गया, स्मार्ट वॉल में समझ में समझना है कि कोई दीवार नहीं होता है यहाँ पर, कोई मिट्टी की दीवार, कोई ईंट की दीवार या कोई लोहे की जो कटीले तार वगैरह होते हैं, ये सब नहीं लगा रहता है। ऊपर कुछ सैटेलाइट वगैरह होते हैं, ड्रोन्स वगैरह होते हैं, ये जो है एक काल्पनिक रेखा टाइप का बना देते हैं। अगर मान लो कि ये एक देश ए है इस तरफ, इस तरफ बी देश है, बी देश ने क्या किया है, यहाँ पर स्मार्ट वॉल बना दिया है। ऊपर से कैमरा वैमरा देख रहे हैं, कुल मिला के काल्पनिक रूप से बन गया है कि ये जो है इस रेखा के अगर हमारी तरफ कोई आएगा तो तुरंत कैमरा, ड्रोन वो सब अलार्म बजने लगेगा कि कोई बाहर ही आ रहा है। अभी उसका पूरा फंक्शन देखें कैसे काम करता है। तो वो होता है स्मार्ट वॉल। स्मार्ट वॉल का एक जीवंत एग्जाम्पल हम देख सकते हैं यूएसए और मेक्सिको के बीच में। ये जो सीमा रेखा है ये सीमा रेखा बताती है कि इसके उत्तर में यूएसए है, इसके दक्षिण में मैक्सिको है। इस सीमा रेखा को जब डोनाल्ड ट्रंप राष्ट्रपति थे वहाँ के, तो यहाँ पे एक दीवार बनाना चाहते थे, दीवार के माध्यम से इसको बांट दें, क्योंकि मैक्सिको से क्या था कि बहुत सारे शरणार्थी, बहुत सारे व्यक्ति जो थे ना, वो अवैध रूप से यूएसए चले जाया करते थे, अवैध रूप से। तो उससे क्या है, यूएसए की जो डेमोग्राफी है, जो जनसांख्यिकी है, वो बिगड़ने लगी। अगर वैसे भी एक देश से दूसरे देश में कोई ऐसे ही चला जा रहा है निर्बाध रूप से, किसी को पता ही नहीं चल रहा है, तो देश की सिक्योरिटी के लिए भी खतरा हो सकता है। खास करके भारत पाकिस्तान के बीच में देखें, भारत और पाकिस्तान के बीच में अगर सीमा रेखा ऐसे है कि कोई भी चला आ रहा है, कोई भी चला जा रहा है, तो ये देश के लिए सिक्योरिटी के लिए खतरा हो सकता है। ऐसे ही मैक्सिको और यूएसए के बीच में ऐसे था कि मैक्सिको कुछ लोग चले जाते थे, ऐसा वहाँ के लोगों का मानना है, राष्ट्रपति का मानना था। तो उन्होंने विचार रखा कि यूएसए और मैक्सिको के बीच में जो है एक दीवार खड़ी कर दी जाए, कंक्रीट की दीवार। ये डिजिटल वॉल की बात नहीं किए थे वो, कहें कंक्रीट की दीवार खड़ी कर दी, यानी कि सीमेंट मोरंग ईंट की दीवार खड़ी कर दी जाए ताकि ये लोग आना पाए यहाँ से। फिर जोए बाइडन साहब आए, अभी 20 जनवरी 2021 को उन्होंने राष्ट्रपति पद की शपथ ली। तो एक नया कॉन्सेप्ट निकल कर आया स्मार्ट वॉल बनाने का, यानी यूएसए और मैक्सिको के बीच में स्मार्ट वॉल बनाया जाएगा। स्मार्ट वॉल मतलब कि कुछ डिजिटल इक्विपमेंट आसमान में लगे होंगे, यानी कि मैक्सिको और यूएसए के बॉर्डर लाइन पे लगे होंगे, और ये ड्रोन्स वगैरह, ये जो कैमरेज कैमराज वगैरह हैं, ये सब लगातार निगरानी करते रहेंगे बॉर्डर की, कोई आ तो नहीं रहा है, कोई आ तो नहीं रहा है, ये निगरानी करते रहेंगे। अगर कोई भी चूं से पूं किया, इस तरफ जाने की कोशिश किया, तो तुरंत अलार्म बजने लगेगा और इधर बैठा एक पर्यवेक्षक जो है, एक व्यक्ति जो है, उसका ऑफिस बना रहेगा, उसको तुरंत पता चल जाएगा कोई आ रहा है, और ये तुरंत इन्फॉर्म कर देगा हेलीकॉप्टर को, ये तुरंत इन्फॉर्म कर देगा, मान लो यहाँ से कोई घुस कर आ रहा है, समुद्र पैसिफिक ओशन से, प्रशांत महासागर से कोई घुस रहा है, तो तुरंत अलार्म बज जाए बज जाएगा और तुरंत इधर से नौसेना वगैरह जो नेवी वगैरह हैं, आर्मी, सब के सब तुरंत डिप्लॉय की रहेंगी यहीं पर, वो तुरंत आकर के पकड़ लेंगे उसे। ये कैसे काम करेगा इसको भी देखते हैं। ये है एक क्षेत्र जिसमें यहाँ पर देख सकते हैं ये जो लाइन बना हुआ है, ये लाइन बता रहा है सीमा रेखा को कि इसके उत्तर में यूएसए है और इसके दक्षिण में मैक्सिको है। अब ये काम कैसे करेगा, यहाँ पर देखो लिखा हुआ है यूएस बॉर्डर, यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की बॉर्डर है ये। अब इसमें देख रहे हो कुछ इक्विपमेंट्स लगे हुए हैं, ये सब कैसे एक दूसरे से फंक्शन करेंगे इसको देखते हैं।
जैसे यहाँ पर लगा हुआ है अनअटेंडेड ग्राउंड सेंसर्स, यानी ज़मीन पर कुछ सेंसर्स लगे होंगे, कुछ सेंस करने वाले इक्विपमेंट्स लगे होंगे। कोई व्यक्ति जैसे प्रवेश करेगा यहाँ से, तुरंत ये सेंस कर लेगा, तुरंत भांप लेगा कोई आ रहा है, और ये तुरंत सिग्नल जो है भेजने लगेंगे। और दूसरी चीज़, एक तो ये हो गया अनअटेंडेड ग्राउंड सेंसर्स, ये काम करेंगे। सेंसर्स होता है जैसे बिल्डिंगों में क्या होता है कि सीलिंग पर, छत पर, मान लो ये सीलिंग है, सीलिंग पर ना सेंसर ऐसे लगा दिया जाता है, ऐसा पूरा आर्किटेक्चरल बनाया जाता है, आर्किटेक्चर बनाते हैं उसको आर्किटेक्ट वगैरह, कि छत की सीलिंग पर सेंसर लगा देते हैं कि जैसे ही मान लो ये फ्लोर है, फ्लोर पे कुछ आग वाग लग लग गई मान लो, तो आग लग गई, गर्मी जो है छत पर पहुंचेगी तो ये तुरंत सेंस कर लेगा कि गर्मी आ रही है, बहुत ज़्यादा गर्मी आ रही है, आवश्यकता से ज़्यादा गर्मी आ रही है, मतलब कि आग वाग तो नहीं लग गई है। तुरंत एक अलार्म बजने लगता है, पूरे बिल्डिंग में अलार्म बजने लगता है। ये अलार्म बता देता है कि कहीं बिल्डिंग में आग लगी हुई है, सब लोग सावधान हो जाओ। तो इसी को बोलते हैं ये सेंसर है, सेंस कर लेता है। ऐसे ही ये अनअटेंडेड ग्राउंड सेंसर्स लगे होंगे, जैसे ही कोई आएगा तुरंत ये सेंस कर लेगा, भांप लेगा कोई आ रहा है, और तुरंत ये नेटवर्क के माध्यम से सूचनाएं भेज देगा कि कोई आ रहा है। दूसरी, यहाँ पर देख सकते हैं बना हुआ है ये चीज़, ये है कैमरास, यानी ग्राउंड के जो बॉर्डर लाइन है, ये बॉर्डर लाइन, बॉर्डर लाइन के आसपास कैमरास लगे होंगे, पोल पे, खंभे पे ये कैमरास लगे होंगे। तो ये भी लगातार निगरानी करते रहेंगे, अच्छे क्वालिटी वाले कैमरा होंगे, दूर दूर तक निगरानी करते रहेंगे कि कोई आ तो नहीं रहा है। तो ये कैमरा भी जो है, एक व्यक्ति रहेगा, एक बड़े से ऑफिस में बैठा रहेगा, एक व्यक्ति का बहुत सारे व्यक्ति रहेंगे, वो लगातार निगरानी करते रहेंगे, इस कैमरे का निरीक्षण करते रहेंगे कोई आ तो नहीं रहा है। इसको बोलते हैं रडार कैमरा, रडार या बोले कैमरा टावर, यानी एक ऐसा कैमरा जो टावर के ऊपर लगा हुआ है, वो हो गया कैमरा टावर। और रडार सिस्टम भी इसी को बोलते हैं, ठीक है ना, कि सो कैमरा के माध्यम से निगरानी करते रहना, वो होता है रडार सिस्टम। और यहाँ पर लिखा हुआ है पोर्ट ऑफ एंट्री। भाई सीमा रेखा होगी तो सीमा रेखा हर समय बांध के थोड़ी रखा जाएगा, कुछ ना कुछ हिस्सा खुला रहेगा जहाँ से लोग आ जा सकें, क्योंकि ऐसा तो सीमा रेखा बनाने का मतलब ये थोड़ी नहीं कि मैक्सिको से यूएस से कोई जाएगा ही नहीं। किसी को अगर जाना है तो वहाँ पे पोर्ट ऑफ एंट्री बनाया रहेगा, पोर्ट ऑफ एंट्री यानी प्रवेश द्वार हम कह लें कि किसी को अगर आना जाना है तो इधर ही से आए जाए।
अब इधर ही से आया जाएगा तो हो सकता है यहाँ पे कुछ ना कुछ ऑफिसर्स बैठे रहेंगे। तो यहाँ पर ये ऑफिस बना है, ये ऑफिसर्स निगरानी करते रहेंगे कौन आ रहा है कौन जा रहा है, तो वीज़ा पासपोर्ट वगैरह लेकर के यहाँ से जा सकेंगे। तो एक पोर्ट ऑफ, एक पोर्ट ऑफ एंट्री बना रहेगा। ये भी स्मार्ट वॉल का एक कॉन्सेप्ट है। और यहाँ पर देख सकते हैं यह मोबाइल सर्वेलेंस सिस्टम, यानी कि मोबाइल के माध्यम से वो सर्वेलेंस सूचना मिलती रहेगी। सूचना प्रणाली बहुत, सूचना तंत्र जो है मजबूत रहेगा। कोई भी अगर इधर से इस कैमरा से कोई चीज़ आया तुरंत इसको पता चलेगा, और इस सेंसर से कोई सूचना आई तुरंत इसको पता चलेगा। सर्वेलेंस सिस्टम पूरा एक दूसरे से अटैच रहेंगे, यानी सूचनाएँ सबको मिलती रहें लगातार। और यहाँ पे लिखा हुआ है मोबाइल डेटा टर्मिनल और एजेंट व्हीकल, तो ये भी इंटरनेट के माध्यम से सूचनाओं को प्रसार करेगा, अधिकारियों के पास भेजेगा कौन आ रहा है कौन जा रहा है, क्या दिक्कत हो रही है बॉर्डर पर। और ये है बॉर्डर पेट्रोल सेक्टर हेडक्वार्टर्स, यानी बॉर्डर के पास कुछ हेडक्वार्टर्स बने रहेंगे जो कि पेट्रोलिंग करते रहेंगे, लगातार पेट्रोलिंग करते रहेंगे। पेट्रोलिंग मतलब ऐसा नहीं है कि वहाँ पे आदमी जो है चक्कर मारते रहेंगे। अगर आदमी चक्कर मार रहा था तो वो नेचुरल मतलब उस तरीके से वॉल हो गया कि वहाँ पे हरदम सैनिक खड़े हुए हैं, हरदम सैनिक खड़े हुए हैं तो कोई मतलब नहीं रह गया। इसमें क्या है, एक ऑफिस रहेगा बड़ा सा जिसको बोला गया है कमांड सेंटर। ये इस कमांड सेंटर पे बहुत सारे कंप्यूटर्स, स्मार्ट कंप्यूटर्स लगे रहेंगे बड़े-बड़े, उसमें बहुत सारे व्यक्ति बैठ करके लगातार देखते रहेंगे कि ड्रोन के माध्यम से, मोबाइल डेटा टर्मिनल से, डाटा सेंटर सेंसर से, हाँ, उन सबसे क्या-क्या सूचनाएं मिल रही हैं। यहाँ टीवी पे लगातार वो देखता रहेगा कंप्यूटर पे अपने। और जैसे मान लो इसको पता चला कि कुछ बात हुई है तो क्या करेगा ये तुरंत, जो ये लिखा हुआ ना अनमैन्ड एरियल सर्विलांस, यानी आसमान के माध्यम से भी निगरानी होती रहेगी, तो इसको तुरंत सूचना पहुंच जाएगी। एयर सपोर्ट यानी हवाई सपोर्ट लिया जाएगा, हवाई जहाज़ों का सपोर्ट लिया जाएगा कि भाई कुछ हो गया है दिक्कत, आओ जल्दी से चेक करो कौन है, हैं। और air and marine station, marine station मतलब कि समुद्र के किनारे वाला अगर कोई हिस्सा है तो वहाँ पर भी छोटे-छोटे स्टेशन बने रहेंगे, ऐसे ऑफिस बने रहेंगे, वो भी लगातार निगरानी करते रहेंगे। और जब पता लगेगा कि नदी या समुद्र के माध्यम से कोई घुसने का प्रयास कर रहा है तो तुरंत ये मरीन सपोर्ट मांगेगा, यानी कि पनडुब्बियाँ वगैरह या जो नेवी की वगैरह हैं उन सब के पास तुरंत सूचना भेजेगा कि भाई समुद्र के इस क्षेत्र से कोई आने का प्रयास कर रहा है, तो तुरंत मरीन सपोर्ट लिया जाएगा और वो वहाँ पर जाकर तुरंत चेक करेंगे क्या स्थिति है।
तो इस तरीके से जो ये पूरा सिस्टम काम करता है, इस तरीके से जो पूरा सिस्टम ये काम करता है, इसी को बोलते हैं स्मार्ट वॉल। अब स्मार्ट वॉल बनाने के फ़ायदे क्या हैं? बहुत सारे फ़ायदे हैं, उसको भी चेक करते हैं एक एक करके। अब एक एक करके समझ लें कि स्मार्ट वॉल के क्या लाभ हो सकते हैं। पहला लाभ तो है कम लागत। लागत कम आएगी क्योंकि जो भौतिक दीवार होती है, जो भौतिक रूप से निर्मित दीवार होती है, उसमें बाड़े होते हैं, बहुत ज़्यादा कांटे कटीले तार वगैरह सब लगाए जाते हैं। इसमें मैन फोर्स लगेगा, मतलब बहुत सारे आदमी लगेंगे, वो इसमें काम करेंगे। बहुत सारे इसमें जो आयरन्स हैं वो लगेंगे ना, कांट कांटे वाली जो तार होती है वो बहुत सारा लगेगा। उसके बाद इसके आसपास में लोग चक्कर भी काटते रहें, सैनिक हमारे जवान्स। तो भौतिक संसाधन बहुत ज़्यादा लग जाते हैं, जिसकी वजह से खर्चा बहुत ज़्यादा आ जाएगा। तो इससे स्मार्ट वॉल बनाने से क्या है, लागत कम आ जाएगी, क्योंकि ड्रोन्स वगैरह वो बहुत सारा काम यही कर देंगे, क्योंकि यहाँ पे लगातार सैनिक गश्त मार रहे हैं, गश्त मार रहे हैं। यहाँ पे क्या हुआ है, एक कैमरा लगा हुआ है, वही दूर दूर तक गश्त मार रहा है, लगातार गश्त मार रहा है, और ये ज़्यादा दूर तक एरिया को कवर कर लेगा। और एक जो सेंटर बना हुआ है उस सेंटर पर बैठे ऑफिस में सब लोग चेक करते रहेंगे, लगातार निगरानी करते रहेंगे कंट्रोल रूम में। तो ये एक फ़ायदा है कि लागत इसमें कम आएगी। दूसरा, परिनियोजन के समय में कमी, यानी भौतिक सीमाओं, फिजिकल बाउंड्रीज को बनाने में वर्षों लग जाते हैं, लेकिन स्मार्ट बॉर्डर तकनीक को शीघ्रता से लागू किया जा सकता है। बहुत से तार लगाएंगे, ये लगाएंगे, वो लगाएंगे, फिर तरह तरह का झंझट होगा। लेकिन इसमें क्या है, परिनियो इसमें आराम से जल्दी से स्मार्ट वॉल लगाए सक लगाए जा सकते हैं। ये बॉर्डर है, तुरंत यहाँ पे ड्रोन्स लगाए, तुरंत यहाँ पे सेंसर्स लगाए, तुरंत यहाँ पे पोर्ट्स बनाए, कंट्रोल रूम बनाए, सर्विलांस सिस्टम लगाए, सब एक दूसरे से अटैच कर दिए, फटाफट काम हो गया। इससे टेक्नोलॉजी के माध्यम से जो सूचना है, सूचना तंत्र यानी इंफॉर्मेशन जो सिस्टम है, वो भी तेज़ी से काम करेगी। तो इसमें परिनियोजन जो है, इसका जो पूरा मैनेजमेंट है, उसमें खर्चा कम आएगा और शीघ्रता से काम भी हो सकेगा। तीसरा फ़ायदा है रख रखाव की कम लागत, यानी मेंटेनेंस की इसमें लागत कम होगी। अब ये चीज़ जैसे बना है, कोई इस इतने हिस्से तोड़ दिया, तोड़ करके चला आया, हाँ, तो इतने हिस्सा तुम्हारा ख़राब भी हुआ, इसको फिर से लगाना पड़ेगा, और दूसरी सुरक्षा फिर से कठिन हो गई, क्योंकि इतना हिस्सा मान लो दीवार बना हुआ है, दीवार तोड़ करके कोई चलाया, दीवार दीवार पुरानी होगी, वो टूट गई, फिर से इसको बनाओ, तो मेंटेनेंस पे खर्च आएगा बहुत ज़्यादा, जो भौतिक दीवारें होती हैं। लेकिन स्मार्ट वॉल में क्या होगा, स्मार्ट वॉल में दीवार है ही नहीं है तो गिरेगा क्या, वो तो आसमान से जो है ड्रोन वगैरह से चेक कर रहा है लगातार, तो इसमें रख रखाव की लागत कम आएगी। भौतिक रूप से निर्मित दीवार के विपरीत स्मार्ट वॉल सीमा सुरक्षा अधिकारियों को बदलती परिस्थिति, परिस्थितियों हेतु रणनीति को लगातार समायोजित करने सक्षम बनाती है। यानी जो अधिकारी वगैरह बैठे रहेंगे कंट्रोल रूम में, उनको लगातार सही इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी।
मतलब कैमरा में।
यह वॉल ग्राउंड सेंसर और आईओटी, यानी इसको इंग्लिश बोलते हैं आईओटी की इंटरनेट ऑफ थिंग्स, डिवाइस को स्थानांतरित एवं अद्यतन करने में त्वरित और आसान है। यानी इसको अपग्रेडेशन किया, अपग्रेड किया जा सकता है, टेक्नोलॉजी को अपग्रेड किया जा सकता है। स्मार्ट वॉल के निर्माण में आने वाली लागत भौतिक रूप से निर्माण, निर्मित दीवार का केवल एक हिस्सा होता है, जिसे धीरे-धीरे और आवश्यकता के अनुसार उपयोग किया जा सकता है। यानी कुल मिलाकर के लागत कम आती है जो भौतिक रूप से दीवार बनती है उसकी अपेक्षा। अगला क्या लाभ है, पर्यावरणीय चिंताओं में कमी आएगी। जैसे एक स्मार्ट दीवार पर्यावरणीय चिंताओं को कम करती है, जिसे वन्यजीव और वर्षा जल क्षेत्र के माध्यम से स्वतंत्र रूप से निर्मित किया जा सकता है। मतलब कि ये कि मान लो ये एक बॉर्डर है, इस तरफ ए देश है, इस तरफ बी देश है, इनके बीच में ये सीमा रेखा बन गई है कि उस तरफ तुम्हारा देश है, इस तरफ हमारा देश है। लेकिन मान लो कि इस स्थान पे कोई नेचुरल क्षेत्र है, मान लो वन्य जीव अभ्यारण्य है या कोई जंगल है मान लो, और इस जंगल में बहुत सारे पशु पक्षी पेड़ ये सब इसमें लगे हुए हैं, रहते हैं, उनका एक प्राकृतिक आवास है, यानी कि नेचुरल हैबिटेट है या प्राकृतिक आवास है, यहाँ पे रहते हैं। अब कृत्रिम रूप से अगर दीवार बनाएंगे दिक्कत क्या होगी, कृत्रिम रूप से दीवार बना रहे हैं मतलब कि जंगल से बीच के से होते हुए जाके हम दीवार बनाएंगे, है ना। अब ये बॉर्डर है, यहाँ पर मान लो प्राकृतिक आवास है, इसके बीच से बॉर्डर तो बना दिए, लेकिन इस तरफ वाले जो जानवर हैं, इस तरफ वाले जो जानवर हैं, ये एक दूसरे क्षेत्र में आते जाते थे, एक दूसरे क्षेत्र में मान लो कि ये ज, इस जंगल, इतने बड़े जंगल में इस वाले हिस्से में मान लो जलाशय था, पॉन्ड था बहुत बड़ा,
पानी।
इस वाले हिस्से में मान लो कुछ और चीज़ें थे, मान लो खाने पीने की वस्तुएं थी, फूड्स थे, ठीक है। अब इस जंगल में रहने वाले हर जानवर जो हैं अपने जंगल में पूरा परिभ्रमण करते थे, इधर से उधर, उधर से इधर जाते रहते थे पहले जब बॉर्डर नहीं बना था। अब बॉर्डर तो हम बना दिए हैं, लेकिन जानवरों के लिए बॉर्डर वॉर्डर कोई काम की चीज़ नहीं होती है। जानवर के लिए तो पूरा दुनिया ही उसके लिए अपना देश है। बॉर्डर बना दिए तो इनके लिए दिक्कत होगा, पानी पीने के लिए दिक्कत होगी तो उधर जा ही नहीं पाएंगे। ऐसे उधर रहने वाले को फूड चाहिए, उनको फूड नहीं मिल पाएगा। ऐसी बहुत सारी समस्याएं हो सकती हैं नेचुरल जो हैबिटेट है उनके लिए।
तो स्मार्ट वॉल बनाने से क्या अच्छी बात है कि जानवर मुक्त रूप से इधर जाएं उधर जाएं, कोई दिक्कत नहीं। जानवर से क्या दिक्कत है, जानवर आकर सिक्योरिटी के लिए खतरा नहीं पैदा करेंगे। तो जानवर अपने नेचुरल हैबिटेट में रहें, लेकिन इनको एक कृत्रिम रूप से दीवार बना देने से इनके ऊपर अपराध हो जाएगा। स्मार्ट वॉल बनाने से क्या है कि ये स्वतंत्र रूप से अभी भी जाएं अपने क्षेत्र में, लेकिन हाँ कोई मानव इस तरफ रहने वाला कोई व्यक्ति है वो पार करके यहाँ नहीं आ सकता जंगल में, वो अपने जंगल के इलाके इतने इलाके में रह सकता है। जानवर तो पूरे इलाके में रह सकते हैं, लेकिन व्यक्ति सिर्फ इतने इलाके में रह सकता है। इसका मतलब ये है कुल मिलाकर के कि मान लो ये था तो जानवर तो यहाँ से मान लो ए फॉर एनिमल, एनिमल यहाँ पर आ सकते हैं स्मार्ट वॉल में, लेकिन अगर कोई भी पी फॉर पर्सन इस तरफ आने का प्रयास करेगा तुरंत ड्रोन वगैरह जो है तुरंत सेंस कर लेंगे और तुरंत कंट्रोल रूम में सूचना भेज देंगे। तो स्मार्ट वॉल से ये फ़ायदा है कि एनिमल्स आराम से मुक्त आवागमन कर सकते हैं, जबकि व्यक्तियों के लिए वो सेंसर वाला काम करता रहेगा। तो पर्यावरणीय चिंताओं पहला तो ये, और स्मार्ट वॉल में लगे अधिकांश डिवाइस लोगों और जानवरों के मध्य अंतर बता सकते हैं। देखो यही चीज़ है कि जो डिवाइसेस हैं वो बता सकते हैं कि कौन सा एनिमल है और कौन सा पर्सन है। एनिमल रहेगा तो जाओ, पर्सन रहेगा तो नहीं जा सकते। अगला फ़ायदा क्या है कि विशाल भूभाग की निगरानी हो सकेगी आराम से। जैसे भारत के ही अगर उत्तर वाले इलाके में देखें तो यहाँ से बहुत बड़े बड़े ग्लेशियर्स हैं, बहुत बड़े बड़े पहाड़ हैं, पठारी हैं। अब कोई, हालांकि कोई आ नहीं सकता है ऐसे, बहुत दुर्गम पहाड़ियाँ हैं, लेकिन फिर भी कोई करे कुछ करे जुगाड़ करके आने का प्रयास करने लगे, आ जाए तो सिक्योरिटी के लिए खतरा हो सकता है ना। तो हर जगह सैनिक जाके डिप्लॉय नहीं किया जा सकता कि वो ऊंची ऊंची चोटियों पे जाकर के सैनिक खड़े रहें। हालांकि खड़े रहते हैं, ऐसी बात नहीं, सुरक्षा के लिए जाते हैं, हेलीकॉप्टर्स वगैरह भी गश्त मारते रहते हैं, लेकिन अगर ड्रोन्स वगैरह रहेंगे तो उनको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। हेलीकॉप्टर पता लगा हेलीकॉप्टर उड़ रहा है बहुत सारे क्षेत्र में, वो देख रहा है, निगरानी करता रहा कर रहा है, तो एक बहुत बड़े क्षेत्र की निगरानी आराम से की जा सकती है। इसमें क्या पॉइंट्स हैं कि दीवार के कुछ हिस्सों के टूटने के कारण किसी भी इलाके में गश्त करना मुश्किल होता है। ये कृत्रिम दीवार है, कोई हिस्सा टूट गया तो गश्त नहीं कर पाएंगे, कोई आ जाए उधर से। हालांकि डिजिटल तकनीक विशाल भूभाग में निगरानी करने में सक्षम है।
कैमरे और इन ग्राउंड सेंसर्स जैसे उपकरण एक साथ सैकड़ों मील की दूरी तक निगरानी करने में सक्षम होते हैं, जिससे आवश्यकता अनुसार उचित कार्यवाही की जा सकती है। इंफॉर्मेशन का आवागमन जल्दी जल्दी होगा लोगों के पास, अधिकारियों के पास, और रियल रियल टाइम अलर्ट होगा। रियल टाइम अलर्ट मतलब जैसे ही कोई व्यक्ति चूं किया तुरंत अलार्म पूं से उधर बचा और तुरंत जा करके सारे जो आ, सैनिक हैं, हेलीकॉप्टर्स हैं, मैरीन सपोर्ट हैं, वो सारे तुरंत आकर के इधर देखने लगे क्या हुआ। यानी रियल टाइम अलर्ट, जानकारी तुरंत पहुंची और काम तेजी से हुआ। रियल टाइम अलर्ट सीमा पर पहुंचने वाले प्रवासियों और मार्ग भटक जाने वाले यात्रियों की गतिविधियों को की सूचना देने की प्रक्रिया को आसान कर सकते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि बॉर्डर पे क्या होता है कि मान लो इस तरफ इंडिया है, इस तरफ चाइना है, तो चाइना के कुछ लोग, इंडिया कुछ लोग मान लो भेड़ वेड़ चराते हैं यहाँ पर पहाड़ियों में। भेड़ जब पश्तून नाम का एक भेड़ होता है जिससे ऊन निकाला जाता है, तो वो यहाँ पे चराते हैं। अब उनको क्या पता कि यहाँ पर सीमा रेखा बनी हुई है। वो भेड़ चराते चराते चले आए, पता लगा चाइना में चले आए, इधर से चराए फिर घर घर लौट गए अपने। चाइना कुछ वो सब हैं, वो अपना भेड़ वेड़ चरा रहे हैं, इधर उनको घास देखी इधर आके चरा दिए, फिर आके चले आए यहाँ पे। तो कई बार क्या होता है, चाइना के व्यक्ति इंडिया में आ जाते हैं, इंडिया के व्यक्ति चाइना में चले जाते हैं। इधर सैनिक खड़ी हुई दूर से देखिए कोई घुसा है, तुरंत जाके पकड़ ली उसको, उससे जाके पूछताछ करने लगे कैसे भारत में आ गया, कैसे भारत में आ गया। क्योंकि 2020 में शायद अक्टूबर महीने में ही एक चाइनीज़ व्यक्ति भारत में चला आया था, सैनिक आया था, खैर वो भेड़ चराने वाला नहीं था, सैनिक था, एक सोल्जर था, वो भारत में चलाया। अब कुछ दिन तक भारत के जो सिपाही हैं उसे पूछताछ करते रहे कैसे आ गए, कैसे आ गए। तो कई बार तो होता है कि मार्ग भटक जाते हैं लोग, लेकिन कुछ बार ऐसा भी होता है कि लोग जानबूझ करके मार्ग भटक जाते हैं, मतलब अंदर आए कुछ कांड करने के लिए। जैसे कोई पकड़ लिया तो उन्होंने कहा भैया यार मार्ग भूल गए थे, रास्ता भूल गए थे। तो ये मार्ग भटकाव ना हो इसलिए सेंसर क्या है, जल्दी से पकड़ेगा, तुरंत सेंस करने लगेगा, वहाँ पे अलार्म वगैरह बजने लगेंगे, तुरंत ये व्यक्ति जान जाएगा लग रहा है कि हम दूसरे देश में आ गए क्या, लग रहा है सीमा रेखा पार कर गए क्या। तो जैसे ही अलार्म वलार्म बजेगा तुरंत इसको रियल टाइम अलर्ट मिल जाएगा, वो तुरंत यहाँ से लौट जाएगा। अगर अलार्म बजने के बाद भी वो नहीं लौटा, मतलब कि ये जानबूझकर उधर जा रहा है और तुरंत आकर के सैनिक उसको पकड़ लेंगे। तो ये फ़ायदा है स्मार्ट वॉल बनाने से। और भूमि आवश्यकता को कम करना, जैसे इस तरफ मान लो पी है पाकिस्तान, इस तरफ मान लो इंडिया है, ठीक है, तो अब इनके बीच में दीवार बनानी है, बॉर्डर बनानी है, तो बहुत सारे भूमि जो है एक्वायर करनी पड़ेगी, बहुत सारे भूमि जो है लेना पड़ेगा। यहाँ पे सैनिक वैनिक लगेंगे। यहाँ मान लो देखो जो क्षेत्र होता है, कोई भी भूमि होता है, वो प्राकृतिक रूप से सीमा रेखा बन जाए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन व्यक्तियों के लिए वो सीमा नहीं होती है। यहाँ रहने वाला व्यक्ति, यहाँ रहने वाले सब एक जैसे हैं, लेकिन अब यहाँ पे लोग बस्ती मान लो रहा करते थे, अब यहाँ पे बीच में सीमा रेखा बनानी है तो इनसे जो है लेना पड़ेगा, ज़मीन लेना पड़ेगा, इनको स्थानांतरित करके थोड़ा सा दूर बसाना पड़ेगा। पाकिस्तान वाले के यहाँ पे जो रहते थे उनको दूर जाके बसाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे अब गश्त मारा जाएगा, कोई इधर से उधर से आवे जाए ना। इसमें क्या फ़ायदा है स्मार्ट वॉल में कि इधर सेंसर वगैरह सब लगे हुए हैं, बहुत कुछ नहीं एक्वायर करना, सब अपना रहो इधर उधर जो है अपना, मतलब बसावट तो किया जाएगा एक वैज्ञानिक तरीके से, लेकिन उतनी ज़्यादा झंझट नहीं आएगी जितना ज़्यादा झंझट ये दीवार वगैरह बनाने से आती है लोगों को। तो भूमि की आवश्यकता कम हो गई इसमें, तो ये इसके बहुत सारे लाभ हैं। भारत में स्मार्ट वॉल की क्या ज़रूरत है? क्योंकि अमेरिका में बन रहा है तो भारत में भी ज़रूरत हो सकती है, क्योंकि बहुत बड़ी सीमा रेखा 15,200 किलोमीटर की जो भूमि वाली सीमा रेखा है 15,200 किलोमीटर लंबी है। अगर जलीय सीमा रेखा देखें तो 6100 किलोमीटर लंबी जलीय सीमा रेखा है। तो एक बहुत बड़ी सीमा रेखा भारत की है। जलीय में 6100 किलोमीटर लंबी सीमा रेखा है। जैसे अगर ये नक्शा बनाएं तो ये जो जलीय वाला क्षेत्र है, पानी वाला क्षेत्र, इसकी लंबाई 6100 किलोमीटर लंबा है। इसके अलावा जो उत्तर में भूमि वाला हिस्सा है, ये सब भूमि वाला हिस्सा जो है, इसकी पूरी लंबाई देखेंगे तो ये 15,200 किलोमीटर लंबा है। तो इन सब पे सुरक्षा रहनी चाहिए हर समय। तो इसके लिए भारत में ज़रूरत है स्मार्ट वॉल की, कि डिजिटल तरीके से अब भारत भी डिजिटल रूप में बहुत ज़्यादा काम कर रहा है, तो बॉर्डर सिक्योरिटी में भी काम कर सकता है। तो भारतीय सीमाओं का अधिकांश क्षेत्र बेहड़ और स्पष्ट रूप से परिभाषित भी नहीं है ना, परिभाषित नहीं है कि चाइना वाले कभी इधर आ जाते हैं, कभी इंडिया वाले उधर चले जाते हैं, ठीक से डिफाइन नहीं है कौन सा बॉर्डर है। यह एक महत्वपूर्ण कारक है जिसे भारतीय सीमाओं के साथ इस तरह की प्रणाली के उपयोग करने पर विचार किया जाना चाहिए। दूसरा, यह प्रणाली भले ही भारत की लंबी सीमाओं के लिए संभव ना हो, क्योंकि बहुत लंबी सीमा रेखा है, भारत के लिए संभव ना हो, फिर भी इसे देश के उन महत्वपूर्ण सुरक्षा प्रतिष्ठानों में तैनात किया जा सकता है जो जरूरी स्थान है, जहाँ पे हर समय अलर्ट जरूरत होती है कि यहाँ से आ ही जाते हैं कोई ना कोई, तो वहाँ पर तो कम से कम इसकी स्मार्ट वॉल बनाया जा सकता है। इस प्रणाली में भारतीय सशस्त्र बलों का अच्छी तरह से सुसज्जित किया जाना चाहिए ताकि इस नवीनतम तकनीक का लाभ शत्रु देशों के खिलाफ लिया जा सके।
और सीमा पार घुसपैठ की समस्या का प्र, प्रभावी ढंग से समाधान करने के लिए विशेषज्ञों को स्मार्ट वॉल के विचार पर अन्वेषण करना चाहिए कि स्मार्ट वॉल कैसे बनाया जाए। तो ये था इस स्मार्ट वॉल के बारे में पूरा एनालिसिस। ये जीएस पेपर जो थर्ड है उसमें सिक्योरिटी वाला सेक्शन है, security, internal security, border line security, उसे रिलेट करके देखा जा सकता है और कुछ-कुछ भूगोल से रिलेट करके देख सकते हैं और कुछ-कुछ इंटरनेशनल रिलेशन से चेक करके दृष्टि के माध्यम से देख सकते हैं। तो ये था इसका पूरा एनालिसिस, समझ में आया होगा।
जी सर।
तो thanks for watching till the end. नमस्कार।